सभी साथियों को मेरा नमस्कार। आज हम आपको IRCTC rail connect application से जनरल कोटा में ticket kaise book करते हैं वह आपको live process करके दिखाऊंगा। आप लोग जनरल ticket अपनी जर्नी से एक महीने पहले, दो महीने पहले, तीन महीने पहले भी book कर सकते हैं। तो आप लोग video को स्किप ना करते हुए सारी प्रक्रिया को स्टेप बाय स्टेप देखें और समझें। तो चलिए video शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग अपने mobile की स्क्रीन पर आते हैं और IRCTC rail connect application को ओपन करते हैं। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, ये IRCTC rail connect का एप्लीकेशन है। इसको इस पर हम लोग क्लिक करेंगे। जैसे ही हम लोग IRCTC rail connect application पर क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरह का पेज ओपन होकर आएगा। तो आप लोग देख रहे हैं यहाँ कॉर्नर पे लॉगिन सेक्शन दिया हुआ है। हम लोग यहाँ लॉगिन सेक्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही लॉगिन सेक्शन पे क्लिक करेंगे तो मेरा लॉगिन पेज खुल के आ जाएगा। तो हम लोग यहाँ पर अपना लॉगिन आईडी और पासवर्ड एंटर कर लेंगे और कैप्चा फिल कर लेंगे। हम लोग जैसे ही लॉगिन बटन पे क्लिक करते हैं तो मेरे सामने यूजर को वेरीफाई करता है और कुछ इस तरह का पेज ओपन होकर आता है। तो हम लोग यहाँ train पे क्लिक करेंगे और बुक ticket पे क्लिक करेंगे। हमने बुक ticket पे क्लिक कर लिया है। अब हमको देखना है फ्राम कहाँ से टू कहाँ तक, हमको कहाँ से कहाँ तक जर्नी करनी है वो सेलेक्ट करना। हमें कानपुर सेंट्रल से न्यू दिल्ली के लिए ticket book करनी है तो मैंने सेलेक्ट कर लिया है। यहाँ पर क्लास ऑल क्लास रहेगा। यहाँ जो कोटा आता है मुझे जनरल कोटा में ticket book करनी है और डिपार्चर डेट है मेरी, मैं यहाँ पे 10 जनवरी की ticket book कर रहा हूँ। तो आप लोग देख रहे हैं मैंने सारा कुछ यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद सर्च train पे क्लिक करते हैं। जैसे ही सर्च train पे क्लिक करेंगे तो मेरे सामने जो भी ट्रेनें कानपुर सेंट्रल से न्यू दिल्ली के लिए होंगी वो सारी ट्रेनें हमारे इस पेज पर ओपन होकर आ जाएंगी। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं हमारे सामने इस तरह का पेज ओपन होकर आया है। जो ट्रेनें कानपुर से न्यू दिल्ली के लिए चलेंगी वो सब शो हो रही हैं। जैसे वंदे भारत, राजधानी, राजधानी, ये सारी ट्रेनें यहाँ पे शो हो रही हैं। जो train हमें अपने टाइम से जाना है वो टाइम हमें उस train का देखना है और उसी train को हम लोग अभी book करते हैं। तो हम लोग अपने समय के हिसाब से जो हम लोग train book करेंगे, ये train हम लोग यहाँ पर book करेंगे। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं महाबोधि एक्सप्रेस ये लिखा हुआ है। इस train पर हम जर्नी करेंगे तो हम लोग थर्ड एसी में इस train को book करेंगे। तो हम लोग यहाँ थर्ड एसी पे क्लिक करते हैं।
जैसे ही हम लोग थर्ड एसी पर क्लिक करेंगे तो आप लोग देख रहे होंगे यहाँ पर हमारी अभी भी 10 जनवरी को सात सीटें अवेलेबल हैं, जिसका फेयर सात सौ पैंसठ रुपये है। तो हम लोग यहाँ 10 जनवरी पर हमारा क्लिक है थर्ड एसी में महाबोधि एक्सप्रेस। तो हम लोग यहाँ पे पैसेंजर डिटेल पे क्लिक करेंगे। जैसे ही पैसेंजर डिटेल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ इस तरह का एक डायलॉग बॉक्स खुल के आएगा, जिसमें जिसमें लिखा है senior citizen concession not allowed for this train. जो सीनियर सिटीजन का कंसेशन होता होगा ट्रेनों में, वो इस ट्रेन में अलाउ नहीं है। तो इसको हम लोग ओके करते हैं। और ये देखिए सेलेक्ट एग्जिस्टिंग पैसेंजर, मतलब हमने पहले ही मास्टर लिस्ट बना रखी है, वहाँ पे पैसेंजर की डिटेल सेव कर रखी है। तो हमने दो लोगों की मास्टर लिस्ट बनाई है, तो यहाँ पे दो लोग आ गए, हम इन्हीं की ticket book करना चाहते हैं, तो हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद सेलेक्ट पैसेंजर पे क्लिक करेंगे। जैसे ही सेलेक्ट पैसेंजर पे क्लिक करते हैं तो आप लोग देख रहे हैं हमारा यहाँ पे सेलेक्ट पैसेंजर पे ये हमारा यहाँ पे आ गए हैं। और उसके बाद आप लोग ये देख रहे हैं यहाँ पे सात सीटें अवेलेबल हैं और हमारी ये कानपुर सेंट्रल से न्यू दिल्ली के लिए टाइमिंग भी शो हो रही है। उसके बाद में हम लोग यहाँ पे अगर आप ऐड न्यू पे कोई नया ऐड करना है तो यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। ऐड इन्फेंट विद बर्थ, मतलब इन्फेंट मतलब बच्चा यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। और इसमें क्या लिखा है, children under five years of age shall be carried free and no purchase. इसका मतलब ये है कि पाँच साल या पाँच साल से कम का बच्चा है उसको आप बिना ticket के ले जा सकते हैं, उसका कोई भी चार्ज नहीं लगेगा, उसका ticket नहीं book किया जाएगा। पाँच साल के ऊपर है तो उसका ticket book होगा। ये हमारा mobile नंबर है, मेल आईडी है। यहाँ पे जैसा कि आप लोग देख रहे हैं ये मेरा mobile नंबर मेल आईडी है, इस पे हमारी ticket आ जाएगी। उसके बाद में हम लोग यहाँ पे अदर प्रेफरेंस में लिखा हुआ है, अगर हम लोग एक ही कोच में एक ही मतलब उसमें बर्थ में, मतलब अगर हमारी कंफर्म बर्थ है तभी हमारी जो है बुकिंग हो, नहीं तो ना हो, तो हम लोग यहाँ पे टिक कर देंगे। कोच नंबर यहाँ प्रेफर नहीं करेंगे। फिर उसके बाद में यहाँ आ जाएंगे, हमको पेमेंट पे थ्रू भीम यूपीआई से करना है और हमें ट्रैवल इंश्योरेंस हम ले लेते हैं। उसके बाद रिव्यू जर्नी डिटेल्स पे क्लिक करते हैं। जैसे ही रिव्यू जर्नी डिटेल पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का पेज ओपन होकर आ जाएगा, जिसमें आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि टू एडल्ट, दो लोगों की ticket book करें, एसी थर्टी है, जनरल कानपुर सेंट्रल से 10 जनवरी 2023 की बारह बाईस से है और यहाँ चार दस पे हमारे पहुँचाएगी। तो ये हमारी पैसेंजर की डिटेल यहाँ पे लिखी हुई है, ये पैसेंजर डिटेल्स हो रही है, ticket इस पे हमारी जाएगी। उसके बाद में जो जो चीज़ें हमने टिक की थी, ट्रैवल इंश्योरेंस यस दिखा रहा है, पेमेंट मेथड भीम यूपीआई से कर रहा है। अब हम लोग यहाँ पर कैप्चा एंटर करेंगे। जैसे ही हम लोग यहाँ पर कैप्चा एंटर करते हैं कैप्चा हमने एंटर कर लिया है और प्रोसीड टू पे बटन पे क्लिक करेंगे और यस कर देंगे। जैसे प्रोसीड टू पे बटन पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का पेज ओपन होकर आएगा। तो हम लोग यहाँ भीम यूपीआई पे क्लिक करेंगे। यहाँ भीम यूपीआई पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे पे करते हैं। जैसे ही पे करेंगे तो वो हमें एक नए पेज पे रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा, जहाँ पर आपको अपनी यूपीआई आईडी डाल करके आप अपने पेमेंट को सक्सेसफुल करेंगे। तो हम लोग यहाँ पर, आप लोग देख रहे हैं, हम लोग यहाँ पर अपनी यूपीआई आईडी डालेंगे। यूपीआई आईडी डालते हैं। जैसे हम लोग यहाँ पे यूपीआई आईडी डालते हैं अपना mobile नंबर और इसके बाद वेरीफाई जैसा कि आप लोग देख रहे हैं मेरी यहाँ पे जो यूपीआई आईडी थी वो वेरीफाई हो गई है। और यहाँ पर हम लोग नीचे यहाँ पे जैसे कि लिखा हुआ है यहाँ पेमेंट पे क्लिक करेंगे। जैसे पेमेंट पे क्लिक करेंगे तो ये हमें हमारे फ़ोन पे पे रिडायरेक्ट कर देगा। अब यहाँ पे टाइम दिया है, ये पेज हमारा चार मिनट सत्तावन सेकंड में एक्सपायर हो जाएगा। तो हम फ़ोन पे पे चलते हैं और वहाँ से पेमेंट करते हैं। तो हम लोग यहाँ से अपना फ़ोन पे ओपन करते हैं। जैसे ही फ़ोन पे ओपन करेंगे तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कुछ इस तरह का रेलवे का एक डायलॉग बॉक्स आएगा, एक पेज ओपन होकर आएगा जिसमें कि आप लोग साफ-साफ देख रहे होंगे यहाँ पर पेमेंट हमारा आ गया है जब हमने अपनी यूपीआई आईडी वेरीफाई की है। तो हम लोग यहाँ पर पे पे क्लिक करेंगे और उसके बाद प्रोसीड टू पे पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे बटन पे क्लिक करते हैं और अपना पिन एंटर करेंगे। जैसे ही पिन एंटर करेंगे हमारा पेमेंट यहाँ पे होना शुरू हो गया है। ये देखिए यहाँ पे प्रोसेसिंग पेमेंट जो भी है वो हो रहा है। देखिए हमारा पेमेंट डन हो गया है। अब हम लोग वापस उस पेज पे चलते हैं। ये देखिए यहाँ पे प्रोसेसिंग हो रही है और उसके बाद में हमारी ticket book हो गई है। जैसा कि आप लोग साफ, ये देखिए हमारी ticket book हो गई है। हमारे mobile नंबर पर मेल आईडी पर मेल भी पहुंच गया है और सारी डिटेल आपको इसमें शो हो रही है। ये देखिए हमारी महाबोधि एक्सप्रेस जो है ये बाईस दस से चार दस दस जनवरी की यहाँ पे हो गई है। जनरल ticket हमारी बुक हो गई है और उसके बाद में ये पैसेंजर की डिटेल है कंफर्म, ये देखिए में शो हो रहा है। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं तो यहाँ पे हम लोग शेयर बटन पे ये जो हमारा यहाँ से आप लोग ticket सेव कर सकते हैं, पीडीएफ में, ईमेल में या कहीं भी शेयर कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग यहाँ ticket शेयर करते हैं। यहाँ शेयर बटन पे क्लिक करेंगे और उसके बाद में हम लोग अपने ticket को शेयर कर सकते हैं। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें। अगर आपके मन में कोई भी कन्फ्यूज़न हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। धन्यवाद।